नमस्कार और स्वागत एक वर फिर से आप सबों का मेरे चानल आरेस्ट लाइब में आज मैं आपको लेकर चलने वाला हूँ द्वार का एक्सप्रेस वे और वहाँ पर हम देखेंगे कि क्या कुछ काम हुआ है और क्या कुछ नया अपडेट है लेकिन उससे पहले अगर आपन फॉल्व कर लें आप मुझे तो चलिए देखते हैं वेल्कम तूब ड्वार्का एक्सप्रेस वे पर आपका फिर से स्वागत है और स्वागत है साथ ही साथ मेरे चैनल पे भी हम ड्राइफ करेंगे द्वार्का एक सुप्रेस वे वैसे ड्राइफ करने बन कर तैयार हो चुका है , और पिलर के साथ साथ पाम्डेशन का भी काम जो है वो भी कंपलीट हो चुका है और आभे चलेंगे और आगे तक देखते हैं कि कहा कितना कूछ काम हुआ है और हाद वीधियो पसंद है तो इसको लाइक जरू कर ले नas cage करते हो पुरा ऐसे इस रोड पर ड्राइब करने के बाब जूद वीडियो बनाने के बाद ना जब वीडियो पर इतने सारे लाइक मिलते हैं तो मजा आ जाता है तो प्लीज ज़रू कर देना वैसे आप सब्सक्राइब कि मैं ऐसे क्यों ड्राइब पर रहा हूं या तो नों तरफ से रोड है यह टूवे ही है कई जगा पर वन बे है कई जगा पर टूवे है कि जिस हिसाब से जैसे जैसे कंस्रक्शन चलता है उस हिसाब से यह रोड को डाइवर्ट करते रहते हैं और यह फिलहाल कंस्रक्शन कंपरी के हाथ में रहता है जब तक यह इस पर कंस्रक्शन कर रह या उल्व देना है कहां से क्या करना वो सब करते रहते लेकिन अभी चुश्चन चल रहा है और यह सारी पूरी की फूरी जिम्मवारी जो है एक अंधर ही आता है यहां पे अगर आप देखो तो यहां फांडेशन हो चुका है तयार और उसके साथ-साथ यह जितने भी सरीये हैं वह भी खरे हो चुके यानि कि सरीये का जो पूरा पिलर का जो ढांचा ही कि आपको ऐसे दिख सकता है स्पीड लिमिट ट्वंटी है इस रोड पे ट्वंटी इस लिए क्योंकि रोड इतना अच्छा इसलिए इसमें सही लिखा है गो स्लो और मैं तो स्लो स्लो ही जा हुआ ताकि आपको मैं थोड़े फास्ट फास्ट वीडियो दिखा सकूं ताकि मैं आपको अपडेट दे सको यहां पर जैसे यहां तक आपकी जा रही है नजरे जहां तक आपकी जा रही हो वहां तक यह पि ताब के साथ जो स्टेज वन का काम है वह जो फञंडिशन मनता है वो और उसके बाद फिर ऐसे सरीय लगा कर पिलर किया जाता है खड़ा और पिलर करने के कि बाद पिलर जब कंक्रीट से ढालकर तयार हो जाता है स्ट्रीय दीजता है यह आ तक यह तो आसे आपको दिखते हैं और उसके बाद अ दिखता है जिरह साम तो स्टेज bazaar काम ब् chịया है यह स्टेज 2 का काम है यह उसके बाद भी ऐसा मत सोचे कि काम अभी खतम हुआ है काम तो मतलब आदा कंप्लीट हुआ है जब यह बन जाता है तो आदा कंप्लीट हो चुका है और स्टेज 3 फिर आपको यह जो सामने देख रहा है न यह जो पिलर्स देख रहे हैं आपको वह बनने के बाद यह है स्टेज 3 मतलब यह फाइनल हो चुका है उसके बाद आती है ये जो मसीन आप देख रहे हुआ है और यह यह मसीन फिर इसको एक दूसरे को जोईन करती है पिलर से पिलर तक कंकरीट के जो ब्लोड्स होते ना उनको कि टीक है के जितने ब्लॉप साथ अपोग करेगी केवल के तुरोच के चरोग कर देंगे तो हो चुका पिलर से पिलर संकरिक्रिट हो जाएगाई तो फिर उसके पिचिंग करके और ऐसे से तयार और और अपर णूडीको कुछ सालों भाग द्यूज कर जाने कि कुछ दिनों बाद ही कुछ महीनों बाद कि उसके फिर फाइनल टचिंग का काम रहाता है जैसे स्टीट लगाना वाइडिंग करना यह सब करना रह जाता है लेकिन तो आपको मैंने इसलिए समझा दिया कि पिलर कैसे तयार होता है मतलब पूरा एक जो फ्लाइवर है वो कैसे बनकर तयार होता है और उसके जो सबसे पहला काम है वो क्या होता है यह फांडैशन देख रहां और हॉट यह फीपुरू फिर लूट चाहिए लेकिन अब करूशन कयो नहीं टैयार होता है यह जो मसीन देख रहो आप सामरें अब टयायो Meyer है स्थार्टिंग डिको करने का जो काम है वो हर जेगा मोस्टली कंप्लीट हो सुगा है तो इसलिए यह जो मसीन है यह फांडेशन बनाते और जितना यह देख रहो न इतने गड़े गड़ती है यानि कि आराम से 30-40 फुट नीचे जमीन के अंदर यह गड़ा करती है और उतना गहरा होता है सब्सक्राइब करें जानी है तो लिए तो मजबूत भी तो होना पड़ेगा अगर उमजबूत नहीं होगा तो फिर उसके इतनी हेवी कारिया तो जाएंगी नी तो इसलिए उसको स्टॉंग बनाने के लिए जो फांडेशन होता है इतना परा और मजबूत तैयार किया जात सब्सक्राइब करें से अच्छी नहीं है लेफ्ट में देखो तहीं यहां पर चल रहा है नाले का काम यानि की नाला बन रहा है यहां और नाले के साथ-साथ यहां जो लेवल करना है वो लेवलिंग का भी काम चल रहा है तो कितना दिखना ना को कितना चोड़ा है ना वैसे आ लेकिन इस रोड पर सबसे बात ही है कि यह जो आप देख रहो ना यह कई जगा आपको जो गिला गिला से लग तो क्या करते हैं कि यह पानी का ना चिरकाओ कर देते हैं जिसके वैसे दूल ना हो रहे नहीं तो सोचिए जिस हिसाब से इस पर कंस्ट्शन चल रहा है अगर यह रहे हैं और जितनी गारीं इसको यूज करते हैं तो फिर तो इतना सारा पॉलूशन से बिए बीकां शुफ हो जायगा और इतना सारा मंस्ट्वी भी नहीं कि अगर से पानी को तो दिखेंगा भी कि ऐसके अजल हुआए कर देते मिंटी यह जमीन पर ही रहती जह है पुडी पार के बाद ही deh烏ती है और यहां पर अगर देखे घुट तो यह लएक हो नाला जो-पी ड्रेय도 सिस्ट्म होने वाला वाला है यह जो आप देख रहे हो यह इधर बन घ्ला अन। ओर यहां पर 你說 लाले की जो घ्रह है मैं आपको बताओ ओँ ये जो नाला तो एक्चली उसमें दो section कर देते हैं बीच में अगर कल को future ने ब्लॉक हो जा तो दूसरों को आप यूज कर सकते हैं इसे लगए यह video आप मुझे comment करके जरूर बताएगा और अगर चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर कर दीजेगा और bell icon को ब्रस कर दीजेगा और हाँ आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं Link मैंने description में डाल दिया है तो आप जाकर मुझे वहां से link पर click करें और page पर correct हो जाएगी और वहां से आप मुझे follow कर सकते हैं तो चलिए आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में अपना ख्यार लखेगा जहें